Welcome to diwakarphysics। चलिए इस वीडियो में हम कुछ कन्वर्शन सीखेंगे, स्पेशली CLASS 7 का फिजिक्स में है चैप्टर 1, लेकिन ये आपको हर क्लास में हर वक्त ये काम आ सकता है, तो आप पूरा वीडियो देखिए। जैसे हम देखते हैं एरिया का यूनिट, एरिया का एसआई यूनिट क्या है, मीटर स्क्वायर, और सीजीएस यूनिट हम बोलते हैं सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी इस दोनों का रिलेशन क्या है, है ना। तो बेसिक जो आपको समझना है, जो लेंथ का जो यूनिट है मीटर और सेंटीमीटर, ये दोनों का रिलेशन क्या है। तो 1 मीटर इक्वल्स टू 100 सेंटीमीटर। फिर हम लिखेंगे 1 centimetre equals to 1 by 100 metre. तो सिंपल आपको याद रखना है कि जो 1 मीटर इक्वल्स टू 100 सेंटीमीटर है, तो 1 सेंटीमीटर के लिए डिवाइड करेंगे। तो ये याद रखिए, बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में जाना है तो इंटू 100 करिए, और छोटे यूनिट से बड़े में आना है तो डिवाइड करते हैं, जो रिलेशन है, ठीक है। तो ये लेंथ का हो गया। अभी यहाँ पर हम यूज़ करेंगे 1 metre square equals to 1 metre into 1 metre. तो इस बात को समझने का कोशिश करेंगे। 1 मीटर स्क्वायर मतलब जैसे लेंथ इंटू ब्रेथ होता है एरिया, तो मी-, 1 मीटर इंटू 1 मीटर। तो ये मीटर को कन्वर्ट करना है, मीटर को कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में। तो 1 मीटर में कितना होता है देखिए, 100 सेंटीमीटर। तो ये इम्पोर्टेंट, इसको कन्वर्ट करिए। फिर एक और मीटर है, इसको भी कन्वर्ट करना, तो हमारा हो जाएगा 10,000 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आपका रिलेशन हो गया। तो अभी मीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर में जाना है तो इंटू 10,000 कीजिए, और यदि सेंटीमीटर से मीटर स्क्वायर में जाना है फिर 10,000 से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये आपको रिलेशन हो गया। वैसे ही VOLUME का यूनिट, VOLUME का यूनिट होता है एसआई यूनिट में मीटर क्यूब और सीजीएस यूनिट में सेंटीमीटर क्यूब। अब इसको भी हम बेसिक जो रिलेशन है 1 मीटर इक्वल्स टू 100 सेंटीमीटर, इसी को हम फॉलो करेंगे। अभी 1 मीटर क्यूब का मतलब हो जाता है 1 metre into 1 metre into 1 metre.
तो क्या होगा, सो वन बाई हंड्रेड, सॉरी इस सेंटीमीटर में कर रहे हैं, so hundred centimetre into hundred centimetre into hundred centimetre. तो देखिए कितने जीरोज आ गए, तो सिक्स जीरोस लिखने पड़ेंगे सेंटीमीटर क्यूब। और वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो कभी-कभी वन मीटर क्यूब में हंड्रेड सेंटीमीटर क्यूब ले लेते हैं, नहीं तो इसमें क्या करना है, वन मीटर क्यूब को तीन बार हमें इंटू करना है। तो ऐसे ही यदि हम वन सेंटीमीटर क्यूब को कन्वर्ट कर रहे हैं तो one centimetre into one centimetre into one centimetre. फिर क्या करना है, वन बाई हंड्रेड मीटर, क्योंकि सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड करेंगे हंड्रेड से। सो छोटा से बड़ा यूनिट डिवाइड करेंगे। सो देखिए नीचे छः ज़ीरो आ गए मीटर क्यूब, तो इसको one by ten to the power six metre cube भी बोलते हैं। और नीचे पावर ऊपर लेके आना है, माइन प्लस है ऊपर में माइनस हो जाएगा मीटर क्यूब। तो ये रिलेशन आप याद रख सकते हैं, नहीं तो तभी के तभी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मीटर क्यूब से मीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब में जाना है तो into ten to the power six कीजिए, इसको देखिए छः जीरो से ten to the power six लिख सकते हैं। और centimetre cube to metre cube आना है तो divided by ten to the power six लिखिए, ठीक है। तो ये हो गया आइडिया। अभी VOLUME का जो कॉमन यूनिट होता है हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे हम ऑयल ख़रीदते हैं, मिल्क ख़रीदते हैं, उसमें लीटर का हिसाब होता है, पेट्रोल ख़रीदते हैं, है ना, लीटर का हिसाब होता है। तो litre is the common unit of VOLUME. तो इसका मतलब जो लीटर है must be related with metre cube and centimetre cube, क्योंकि ये भी VOLUME का यूनिट है, ये भी VOLUME का यूनिट है, ये भी VOLUME का यूनिट है। तो रिलेशन क्या है, जो बेसिक रिलेशन है, एक लीटर में थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब होता है, ठीक है। तो ये बेसिक आप याद रखना है।
या आप एसआई यूनिट का भी निकाल सकते हैं, या मैं याद करूँ वन मीटर क्यूब में थाउजेंड लीटर होता है, तो ये याद कर सकते हैं। एसआई यूनिट के साथ लीटर का रिलेशन याद कर सकते हैं। तो चाहे आप ये याद कीजिए और दोनों में से एक ही है। फिर इसमें से हम सेंटीमीटर क्यूब और जो है मीटर क्यूब का या लीटर के साथ हम कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे अभी देखिए वन लीटर मान लीजिए मैंने ये याद किया है तो थाउजेंड, अभी सेंटीमीटर क्यूब को कन्वर्ट करने के लिए क्या है, सेंटीमीटर टू मीटर क्यूब में जाने के लिए डिवाइड करना, यानी कि ten to the power six से डिवाइड करना। अभी ten to the power six का मतलब हो गया सिक्स जीरोज लगाइए, तो three zeros cancelled, so one by ten to the power three ये मीटर क्यूब। तो इसका मतलब है one litre equals to ten to the power minus three metre cube, तो यही आ गया। और इसको यदि नेगेटिव नहीं लिखना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, one litre is equal to one by ten to the power three metre cube, है ना। तो फिर यहाँ ये ten to the power three इधर लिखा है, देखिए, तो ये रिलेशन आ गया, ये रिलेशन आ गया, यानी कि वन मीटर क्यूब में थाउजेंड लीटर रहेंगे ten to the power three. तो ये तो आप चाहे ये याद रख सकते हैं और ये याद रख सकते हैं, ठीक है। तो फिर सेंटीमीटर क्यूब से कन्वर्ट करने के लिए मीटर क्यूब में डिवाइड करना है, तो डिवाइड कर दीजिए तो मीटर क्यूब में आ गया। तो ये भी एक रिलेशन है, फिल इन the blanks में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। तो बेसिक रिलेशंस ये है। तो यदि हम इसको मास को हम ग्राम में ले लेते हैं और VOLUME को सेंटीमीटर क्यूब में ले लेते हैं तो हमारा हो जाता है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो इसमें हमने एसआई यूनिट लिया, एसआई यूनिट ऑफ VOLUME लिया, तो ये एसआई यूनिट बन गया DENSITY का, ठीक है, ये एसआई यूनिट ऑफ DENSITY। अब यहाँ पर gram is the CGS unit of mass, centimetre is the CGS unit of length, centimetre cube is the CGS unit of VOLUME। तो ये हो गया हमारा सीजीएस यूनिट ऑफ DENSITY। अब इनका रिलेशन कैसे निकालेंगे, तो वन के जी पर मीटर क्यूब का रिलेशन निकालने के लिए इसको वन के जी बाई वन मीटर क्यूब, इसका मतलब है वन के जी पर मीटर, पर का मतलब भी वन होता है, तो वन के जी बाई वन मीटर क्यूब, तो ये थाउजेंड ग्राम। और वन मीटर क्यूब में अभी हमने डिस्कस किया वन मीटर क्यूब में कितने सेंटीमीटर क्यूब होता है, क्योंकि सेंटीमीटर में लाना है, टेन टू द पावर सिक्स, यानी कि छः जीरो तीन बार हंड्रेड से इंटू करना पड़ता है, है ना। तो ये सेंटीमीटर क्यूब आ गया। तो अभी हमने ऊपर में देखा, तो अभी इसको कैंसिल कर दीजिए। तो अभी हमें, हमने पाया वन के जी पर metre cube equals to one by thousand gram पर सेंटीमीटर क्यूब। देखिए ये ग्राम में है, ये सेंटीमीटर, तो ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में आ गया। तो ये रिलेशन हो गया। अभी इसको यदि इधर लेके आते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो थाउजेंड के जी पर metre cube is equal to one gram पर सेंटीमीटर, या ऐसे भी लिख सकते हैं स्लैश लगा के। तो ये हो गया रिलेशन। तो आपको क्या याद रखना है, यदि केजी पर मीटर क्यूब में से ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब कन्वर्ट करना, तो क्या करेंगे, तो हम देखते हैं, देखिए one, one gram पर सेंटीमीटर क्यूब होता है थाउजेंड के जी पर मीटर क्यूब, ठीक है। यानी कि केजी से केजी पर मीटर क्यूब से ग्राम में जाना है तो हमें डिवाइड बाय थाउजेंड, और ग्राम से केजी में जाना है तो इंटू थाउजेंड, क्योंकि एक ग्राम में थाउजेंड केजी पर मीटर क्यूब, इसका मतलब ग्राम से केजी में जाने के लिए इंटू थाउजेंड। तो इसमें ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब यूनिट बड़ा है, ठीक है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब यूनिट बड़ा है, तो ये याद रखिए। अभी हम SPEED पढ़ते हैं, distance by time, distance by time.
अभी डिस्टेंस का यूनिट हम मीटर में लेंगे, टाइम का सेकंड, ऐसा यूनिट हो गया, तो ये मीटर पर सेकंड हो गया। वैसे ही डिस्टेंस का यूनिट किलोमीटर में भी लेते हैं, क्योंकि लंबा डिस्टेंस है तो बड़ा यूनिट लेते हैं, टाइम आवर में लेते हैं, तो ये किलोमीटर पर आवर है ना। तो ये, ये ऐसा यूनिट हो गया और ये कॉमन यूनिट हो गया, ठीक है, जो हम अक्सर यूज़ करते हैं। अभी दोनों का रिलेशन क्या है, तो हम चलिए किलोमीटर पर आवर से कन्वर्ट कर लेते हैं, इजी हो गया। कैसे करेंगे, वन किलोमीटर पर आवर का मतलब होता है one by one kilometre by one hour, ठीक है। तो ये अभी हमें चाहिए इधर में मीटर इधर में सेकंड, इसका मतलब है किलोमीटर को मीटर में चेंज करेंगे और आवर को सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। तो किलोमीटर में कितना होता है, थाउजेंड मीटर, जब भी किलो मतलब होता है थाउजेंड, ठीक है, तो किलोमीटर मतलब थाउजेंड मीटर, किलोग्राम होने से थाउजेंड ग्राम। तो ऐसे ही वन आवर में थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स रहता है, तो one hour equals to sixty minute और वन मिनट में फिर सिक्सटी सेकेंड्स, तो वन आवर में sixty into sixty, thirty six hundred seconds रहता है। तो हमने किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट किया, आवर को सेकंड में कन्वर्ट किया, तो आ गया five by eighty metre per second. तभी तो ये रिलेशन हमारे पास आ गया। अब इसको यदि हम क्रॉस मल्टीप्लाई करके इस वैल्यू को यहाँ ले आना चाहते हैं, वन, वन मीटर पर सेकंड कितना होता है, तो ये लिखना चाहते हैं, तो eighteen by five kilometre per hour. तो हम देखते हैं एटीन बाई फाइव मतलब three point six kilometre per hour, one metre per second. तो इसमें भी मीटर पर सेकेंड यूनिट बड़ा है। तो अभी kilometre to kilometre per hour to metre per second करना है और मीटर पर सेकेंड टू ये, तो इसमें ये बड़ा है तो इंटू थ्री पॉइंट सिक्स और इसमें डिवाइडेड बाई थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है। थ्री पॉइंट सिक्स याद रख सकते हैं या फाइव बाई एटीन या एटीन बाई फाइव, ऐसे भी याद रख सकते हैं।
ठीक है, और थ्री पॉइंट सिक्स से इंटू करना है, या आप ऐसे भी याद रख सकते हैं किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में जाना है तो आप जो फाइव बाई एटीन, तो फाइव बाई एटीन से इंटू कर दीजिए, और मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में आ जाते हैं तो इंटू एटीन बाई फाइव कर दीजिए, तो ये यहाँ पर एटीन बाई फाइव आया। तो इसे भी याद रख सकते हैं और ये भी याद रख सकते हैं, जो आपको आसान लगता है वो आप फॉलो कीजिए। ठीक है, तो इस तरह से हम ये कन्वर्सन हम कर सकते हैं। और कभी-कभी आपको ये भी आ सकता है मीटर पर सेकेंड से सेंटीमीटर पर सेकेंड में करना, तो इसमें देखिए हमें मीटर से सेंटीमीटर सिर्फ करना है, सेकंड सेम है, तो इसलिए एक मीटर पर सेकंड यदि है तो इसका मतलब one metre by one second, तो खाली मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट, कन्वर्ट करना जो कि हंड्रेड सेंटीमीटर है, और टाइम को सेकंड ही रखेंगे क्योंकि यहाँ भी सेकंड है यहाँ भी सेकंड है, तो हमारे पास आ गया हंड्रेड सेंटीमीटर पर सेकंड। तो एक मीटर, मीटर पर, मीटर पर सेकंड से सेंटीमीटर पर सेकंड करना तो इंटू हंड्रेड कर दीजिए, और सेंटीमीटर पर सेकंड से मीटर पर सेकंड करना तो डिवाइडेड बाय हंड्रेड करना। तो इस तरह से भी आप समझ सकते हैं। Thank you for watching my video.